हेलो गुड मॉर्निंग दोस्तों, welcome back to new good way. आज है दोस्तों 18 JULY 2021 और 18 JULY 2021 के जो Daily Current Affairs के Question बनते हैं उन्हें हम आज डिटेल से डिस्कस करेंगे। आज का वीडियो आपको अच्छा लगे दोस्तों तो इसे सब्सक्राइब और इसका बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि जो मैं Daily के वीडियो अपलोड कर रहा हूँ उनका नोटिफिकेशन है वो आपको मिलता रहे। तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं Question नंबर वन से। Question नंबर वन है दोस्तों, बोलबम यात्रा आमतौर पर हिंदू धर्म के भक्तों के द्वारा भारत के किस राज्य में आयोजित की जाती है? तो इसका आंसर है उड़ीसा। जो भारत का उड़ीसा राज्य है, इस राज्य में ये जो बोलबम यात्रा है ये शुरू की जाती है। ये किस प्रकार की यात्रा है? तो एक ये हिंदू धर्म भक्तों की यात्रा है जो उड़ीसा राज्य में आयोजित की जाती है। जब सावन का महीना होता है उसमें शिव मंदिरों में जो पवित्र जल चढ़ाने के लिए शिव मंदिर में नंगे पैर यात्रा शुरू करते हैं। और उड़ीसा में जो मौजूद अभी कोविड नाइन्टीन की सिचुएशन है, कोविड जो नाइन्टीन चल रहा है, इसकी जो सिचुएशन है उसकी स्थिति के कारण वहाँ की जो राज्य सरकार है उन्होंने कोड़िया या जो ये बोलबम भक्त वाली धार्मिक यात्रा है इस पर प्रतिबंध लगाने की घोषणा की है। और उत्तराखंड सरकार ने भी इससे पहले लगातार जो दूसरे साल है वो कावड़ यात्रा भी रद्द की, की, की थी, क्योंकि अभी कोविड नाइन्टीन है जो शुरू हुआ था कोविड, वो अभी भी पूरी तरीके से कंट्रोल में नहीं आया है। तो इसी की सुरक्षा को मद्देनजर रखते हुए सरकार ने अभी पर इस पर प्रतिबंध लगाया है दोस्तों। तो उड़ीसा है दोस्तों, तो उड़ीसा के बारे में और पढ़ लेते हैं। तो उड़ीसा के प्रेजेंट टाइम में मुख्यमंत्री कौन है? तो वो है दोस्तों नवीन पटनायक। नवीन पटनायक वो उड़ीसा के प्रेजेंट टाइम मुख्यमंत्री हैं। और राज्यपाल कौन है उड़ीसा के प्रेजेंट टाइम? तो राज्यपाल हैं गणेशी लाल। ये उड़ीसा के प्रेजेंट टाइम राज्यपाल हैं दोस्तों, गणेशी लाल। और उड़ीसा है तो उड़ीसा की राजधानी क्या है? उड़ीसा की राजधानी है भुवनेश्वर। भुवनेश्वर है वो उड़ीसा की राजधानी है और उड़ीसा का सबसे बड़ा शहर भी भुवनेश्वर को ही माना जाता है। और उड़ीसा में टोटल कितने जिले हैं? तो उड़ीसा में टोटल तीस जिले हैं। और उड़ीसा की स्थापना कब हुई? तो उड़ीसा की स्थापना हुई छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को। छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को। नेक्स्ट Question है Question नंबर टू।
जो बास्तिल दिवस है जो हाल में मनाया गया है वह किस देश का राष्ट्रीय दिवस है? तो ये फ्रांस का राष्ट्रीय दिवस है दोस्तों। ये बास्तिल दिवस है वो फ्रांस का राष्ट्रीय दिवस है। ये क्या है, तो किस प्रकार मनाया जाता है? तो ये जो बास्तिल दिवस है जिसे फ्रांस का राष्ट्रीय दिवस के रूप में भी मनाया जाता है, जो हर साल चौदह जुलाई को भव्य तरीके से भव्य रूप में मनाया जाता है। चौदह जुलाई को हर साल मनाया जाता है फ्रांस के अंदर। जो पूरे देश में इस देश को जो आतिशबाजी और परेड के साथ मनाया जाता है। जो राष्ट्रीय दिवस चौदह जुलाई है वो कब से स्टार्ट हुआ? तो ये फ्रांस में सत्रह सौ निवासी को स्टार्ट हुआ था। उस जो बास्तिल है वहाँ के पतन की याद में, या बास्तिल पर जो धावा बोला गया था और वहाँ पर कब्जा किया कर लिया था, जहाँ पर राजनीतिक कैदियों को भी बंदी बना लिया गया था, उनकी याद में फ्रांस में हर वर्ष चौदह जुलाई को बास्तिल दिवस के रूप में मनाया जाता है। नेक्स्ट Question है Question नंबर थ्री। हाल ही में खबरों में रहा उन्नीस सौ निन्यानवे का सेना अरी जो नरसंहार है वह किस राज्य में हुआ था? तो ये हुआ था दोस्तों बिहार राज्य में। ये था क्या और किस वजह से ये चर्चों में रहा था? तो जो सुप्रीम कोर्ट है उनने पटना जो उच्च न्यायालय है उनके द्वारा जो उन्नीस सौ निन्यानवे के जो सेनारी नरसंहार है उसके आरोपियों को बरी कर दिया था, जिसके खिलाफ में बिहार सरकार की जो अपील है उस पर सुनवाई के लिए सहमति जताई। और जो उन्नीस सौ निन्यानवे में जो जहानाबाद है उसके जिले में सेनारी गांव है, एक सेनारी नाम का एक गांव है, जब में उसमें बंद हो, हो चुके थे माओवादी जो कम्युनिस्ट सेंटर थे एमसीसी के, और जो उग्रवादी थे उनके द्वारा चौंतीस लोगों को गांव में मार दिया गया था। तो उन चीज़ों के संदर्भ में ये काफ़ी चर्चा में रहा था। तो उन्नीस सौ निन्यानवे का नरसंहारी नरसंहार हुआ बिहार राज्य से ये जुड़ा हुआ था। ये बिहार राज्य में ही है जो सोनारी गांव है। नेक्स्ट Question है Question नंबर फोर। कोरमन लाइन जो हाल ही में चर्चा में रही है वह किस कारक को निर्धारित करने के लिए प्रयोग में की जाती है? तो ये अंतरिक्ष की सीमा को निर्धारित करने के काम के तो रूप में प्रयोग में ली जाती है, अंतरिक्ष की सीमा। और ये कार्मन लाइन है वह है क्या, किस वजह से ये चर्चा में है? तो जो कोरमन रेखा वह अंतरिक्ष की सबसे बड़ी रूप से एक सीमा रेखा है जो समुद्र तल से सौ किलोमीटर ऊपर है। समुद्र तल है वहां से सौ किलोमीटर ऊपर है, लेकिन जो अमेरिका अंतरिक्ष है उनके किनारे के रूप में ये अस्सी किलोमीटर का अस्सी किलोमीटर का प्रयोग हुआ है, प्रयोग करता है। इसका नाम क्या है? तो इसका नाम है एरोस्पेस अनुभवी विशेष जो थियोडोर वॉन कर्मन है उनके नाम पर इसका नाम रखा गया था। और जो ब्रिटिश व्यवसायी है जो रिचर्ड ब्रेनसन, उन्होंने जो अंतरिक्ष पर्यटन है उनको बढ़ावा देने के लिए अंतरिक्ष के किनारे पर पहुंचे, लेकिन वहाँ के जो विशेषज्ञ हैं उनका संदेह यह है वहाँ कि क्या उन्होंने वास्तव में जो अंतरिक्ष है उसको किनारे को छुआ है, जबकि जो ब्रेनसन है उनकी वर्जिन जो गैलेक्टिक उड़ान है वह 86 किलोमीटर की ऊंचाई तक पहुंच गई थी। और जो जे बेसो बे, बेजोस है उनकी जो ब्लू ओरिजिनल उड़ान है उनके 106 किलोमीटर के ऊपर जो उड़ान बढ़ने की भी उम्मीद जताई जा रही है। इन वजह से ये काफ़ी कोरमन लाइन है वो ये अंतरिक्ष की सीमा ये काफ़ी चर्चा में रही थी। इन इन जो अभी जो अमेजन के सीईओ हैं जेफ बेजोस, उनकी भी बातों से उनकी काफ़ी ये चर्चा में रही थी। नेक्स्ट Question है Question नंबर फाइव। गौतम बुद्ध नगर के डीएम ने टोक्यो जो पैरालंपिक के लिए क्वालिफाई किया है और उनका नाम क्या है? तो इनका नाम है सुहास एलवाई। ये सुहास एलवाई है, ये गौतम बुद्ध नगर है वहाँ के डीएम है और इन्होंने जो टोक्यो पैरालंपिक खेल हुआ था उनमें क्वालिफाई कर लिया है। नेक्स्ट Question है Question नंबर सिक्स। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने जो एआई आधारित शिकायत विश्लेषण ऐप है, एआई आधारित शिकायत विश्लेषण ऐप है, उसको लॉन्च किया और इस ऐप का नाम क्या है? तो इसका नाम है सीपीग्राम्स। सीपीग्राम्स है ये इसकी नाम है और इसकी फुल फॉर्म क्या है सीपीग्राम्स की? तो सीपीग्राम्स की फुल फॉर्म है दोस्तों centralise public grievance redress and monitoring system, ये इसकी फुल फॉर्म है। और ये किस प्रकार, ये ऐप है किस प्रकार काम करता है? तो जनता की शिकायतें सुनने के लिए केंद्र सरकार या मोदी सरकार ने इस नई पहल की शुरुआत की है, जिसमें सरकार है वह इस ऐप के जरिए या इस पहल के जरिए सीधे जनता से कंप्लेंट या शिकायतें वह उनका विश्लेषण तक पहुंच सकती है। और जनता की शिकायतें सुनने के लिए जो केंद्र की ओर से इस ऐप की लॉन्च किया गया है। और जो पीएम नरेंद्र मोदी वो हर महीने जो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग भी के ज़रिए केंद्रीय और मुख्य सचिवों से संवाद करते हैं, जो बुधवार को संवाद के दौरान इस प्रगति पोर्टल को भी लॉन्च किया था और ये लॉन्च किया गया था रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी के द्वारा। पहले भी जो प्रधानमंत्री थे, मनमोहन सरकार थी, उस टाइम भी ये पीएमओ शिकायत पीओ सॉरी पीएमओ सीपीग्राम्स पोर्टल पर दर्ज कराती थी जनता अपनी शिकायतें। और इस वेबसाइट पर जो भ्रष्टाचार और है उनका एक सेक्शन था और नए पोर्टल को पीएमओ सीपीग्राम्स के मुकाबले और अधिक आसान बना दिया गया इस सीपीग्राम्स को, जिसको रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के द्वारा लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट Question है Question नंबर सेवन। पाकिस्तान का कौन सा बल्लेबाज है? उन्होंने इक्यावन पारियों में चौदह शतक या सबसे तेज लगाने वाले दुनिया का पहला खिलाड़ी बन गया है। तो ये है दोस्तों पाकिस्तान के खिलाड़ी हैं, कप्तान थे पाकिस्तान के बाबर आजम। बाबर आजम है, उन्होंने इक्यासी पारियों में चौदह शतक लगाए थे, जो सबसे तेज हैं और उन्होंने अपना दुनिया का पहला खिलाड़ी बन गए और अपना इन्होंने दूसरों का रिकॉर्ड तोड़ दिया। जिसमें ये इन्होंने जो मैच खेल लेते जिसमें टी ट्वेंटी मैच हुआ था मुकाबले में, जो इंग्लैंड को इकतीस रनों से हराकर इन्होंने तीन मैचों की सीरीज है उसको एक जीरो से बढ़त बना ली है। और इस मैच में जो बाबर आजम है उन्होंने एक बड़ा ही रिकॉर्ड अपने नाम किया, जिसमें नाबाद 85 रनों की पारी खेली थी बाबर आजम ने और ये रिकॉर्ड अपने नाम किया था। इसके बाद इस हाफ सेंचुरी के साथ इन्होंने टी ट्वेंटी में 20 या इसे उसे ज़्यादा का या 50 प्लस का स्कोर बनाने वाले तीसरे खिलाड़ी भी बन गए, लेकिन अभी इक्यासी पारियों में चौदह शतक बनाने वाले दुनिया के पहले खिलाड़ी बन चुके हैं बाबर आजम। नेक्स्ट Question है Question नंबर एट। अमेरिकी सीनेट के श्रम विभाग में किस भारतीय अमेरिकी महिला को सोलिसिटर नियुक्त किया गया है? तो यह है दोस्तों सीमा नंदा। जो सीमा नंदा है इनको अमेरिकी सीनेट है उनके श्रम विभाग है उसमें सीमा नंदा को महिला को सोलिसिटर है वो नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट Question है Question नंबर नाइन। पुलित्जर अवार्ड से सम्मानित किस भारतीय पत्रकार की अफगानिस्तान में हिंसा की रिपोर्ट के दौरान तालिबानी आतंकवादियों ने हत्या कर दी है? तो ये है दोस्तों दानिश सिद्दीकी। ये दानिश सिद्दीकी है वो एक पेशे से पत्रकार हैं और जो इनको जो पुलित्जर अवार्ड है उनसे भी दानिश जी को सम्मानित किया जा चुका है। लेकिन जो अफगानिस्तान में हिंसा की रिपोर्ट के दौरान ये रिपोर्टिंग कर रहे थे वहां पर जो तालिबानी आतंकवादी है उन्होंने इनकी दानिश जी की हत्या कर दी है। और आज का नेक्स्ट और लास्ट Question है दोस्तों Question नंबर टेन। अट्ठारह जुलाई को विश्व भर में किस दिवस के रूप में मनाया जाता है? आज के आज के दिन किस दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो ये अंतर्राष्ट्रीय नेल्सन मंडेला दिवस के रूप में ये मनाया जाता है दोस्तों।
तो ये क्या है, किस क्यों मनाया जाता है, ये नेल्सन मंडेला कौन थे? तो ये नेल्सन मंडेला को सभी लोग जानते हैं। 18 जुलाई को उनकी जो विरासत का सम्मान करने के लिए और महान व्यक्तित्व था उनका और उनके कार्यों को दुनिया के बारे में जागरूकता करने के लिए हर साल 18 जुलाई को अंतर्राष्ट्रीय नेल्सन मंडेला दिवस के रूप में मनाया जाता है। उन्होंने अपने जीवन में काफ़ी योगदान दिया था और उन्हीं उन्हीं उसी योगदान के महत्व को देखते हुए उनको हर वर्ष इस 18 जुलाई के रूप में मनाया जाता है, जिसके माध्यम से हमें ये एक्शन लेना चाहिए और शांति की दिशा की ओर आगे की ओर प्रेरित करना चाहिए। दोस्तों सबसे पहले जो 18 जुलाई 2009 को जो न्यूयॉर्क है उसमें पहला दिवस मंडेला दिवस मनाया गया था। 18 जुलाई 2009 को शुरुआत हुई थी नेल्सन अंतर्राष्ट्रीय मंडेला दिवस मनाने की, जो कहाँ पे हुई थी? तो ये हुई थी दोस्तों न्यूयॉर्क में। जो संयुक्त राष्ट्र महासभा और वहाँ पे 10 नवंबर 2009 को 18 जुलाई को नेल्सन मंडेला अंतर्राष्ट्रीय दिवस के रूप में मनाने के प्रस्ताव को अपनाया गया था। चलो दोस्तों आज का वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं। आज का वीडियो आपको अच्छा लगे तो इसे सब्सक्राइब, शेयर और लाइक जरूर करें। Thank you all of you.